Hello friends, welcome back to my YouTube channel guys, CRICKETTALKWITHLOKESH. तो गाइज 10 मैचेस हो गए, उसमें से हमको मिले 2 Super Over और एक और Super Over हमने कल देखने को मिला against Mumbai Indians versus RoyalChallengersBangalore। तो गाइज कल की जो मैच थी वो एक आउटस्टैंडिंग मैच थी। तो करते आज उस बैट, उस मैच की बात। तो गाइज सबसे पहले जो है टॉस जीता मुंबई इंडियंस के कैप्टन रोहित शर्मा ने और सब लोग वो कर रहे वही किया। उन्होंने भी पहले बॉलिंग करने की कोशिश की और उसके सामने जो आ गए फिर RCB के जो दो दिग्गज ओपनिंग पार्टनर देवदत्त पडिक्कल एक युवा सितारा और उनके साथ ऑस्ट्रेलिया के कप्तान और RCB के ओपनर एरॉन फिंच। तो दोनों ने लगा दिए बहुत ज़्यादा रन स्कोर बोर्ड पे। सबसे पहले जो है स्टार्ट बहुत ही अच्छा मिला RCB को, एरॉन फिंच और उनके साथ देवदत्त पडिक्कल दोनों ने काफ़ी अच्छी जो है बल्लेबाजी की। तो दोनों ने काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी की। एरॉन फिंच ने 50 लगाए, उसके बाद में देवदत्त पडिक्कल ने भी 50 लगाए। तो सबसे पहले जो प्लेयर आउट हुए वो है एरॉन फिंच, आउट हो गए ट्रेंट बोल्ट की बॉल पे। एंड, uh, जब एरॉन फिंच ने बनाए 35 गेंदों पे 52 रन, 35 बॉल्स पे 52 रन बनाए फिंच ने, एक सिक्स और 7 फोर्स। उसके बाद में बात करते हैं देवदत्त पडिक्कल। तो देवदत्त पडिक्कल ने 54 रन बनाए 40 बॉल्स पे, 5 fours and 2 outstanding sixes. Virat Kohli इस बार भी थोड़ा बैट के साथ स्ट्रगल कर रहे हैं और उनके रन नहीं बन रहे गाइज। तो, अ, विराट कोहली के लिए एक बहुत ही बुरी एक बात है कि विराट कोहली के रन नहीं आ रहे। तभी भी RCB के लिए एक अच्छी बात है कि विराट कोहली के रन के बावजूद उन्होंने 200 रन बना दिए। विराट रन, विराट के रन नहीं बन रहे तभी भी RCB रन बनाए रहे, ये बहुत ही एक प्लस पॉजिटिव साइन है। विराट कोहली जल्दी आउट हो गए, ग्यारह, ग्यारह बॉल खेल के सिर्फ 3 रन बनाए और राहुल चहर की बॉल पे आउट हो गए। उसके बाद में जो इस टीम का दूसरा बड़ा सितारा है वो है एबी डिविलियर्स। तो एबी डिविलियर्स ने हमारे जो अच्छा फॉर्म उनका शुरू है वो कंटिन्यू रखा और 24 बॉल में 55 रन बना दिए। बुमराह को तो बहुत मारा, धागे खोल दिए। तो बुमराह ने, बुमराह को 4 चौके और 4 छक्के जो है एबी डिविलियर्स ने उनके पारी में लगाए 24 बॉल पे 55 रन बना के उनका साथ जो दिया और लास्ट में जो एंडिंग चाहिए था वो उनका जो सपोर्ट किया वो है शुभम दुबे ने 10 बॉल पे, मात्र 10 बॉल पे 27 रन बनाए। उसमें उन्होंने एक चौका और दो बड़े, सॉरी तीन बड़े बड़े छक्के लगाए। और इसी के साथ ऐसी शानदार बैटिंग के साथ RCB ने जड़ दिए स्कोर बोर्ड पे 200 के ऊपर रन अगेंस्ट एक बहुत ही बड़े ग्राउंड पे 200 रन बनाना is a very good thing. और बिना विराट कोहली के रन बनाए ये इतने सारे, तो ये तो बहुत बड़ी बात है RCB के लिए। तो अगर मुंबई इंडियंस की बॉलिंग की बात करें तो सबसे ज़्यादा पिटाई हुई बुमराह और पैटिंसन की। बुमराह और पैटिंसन ने बहुत रन खर्च किए और सबसे अच्छा जो बॉल डाला वो ट्रेंट बोल्ट ने जा रहा है, 4 ओवर में 34 रन देके 2 बड़े विकेट। उसके बाद Rahul Chahar outstanding bowling 4 over 31 run and a big wicket of Virat Kohli. तो ये थी उनकी बॉलिंग।
तो RCB ने तो जड़ दिए बहुत ज़्यादा रन। उसके बाद में जो बैटिंग करने आती है मुंबई की तरफ से रोहित शर्मा और डिकॉक। तो जो RCB का प्लस पॉइंट था, RCB ने जो स्टार्ट किया उदाना से किया, उसके बाद में रोहित शर्मा और डिकॉक पे जो प्रेशर बनाया वो है वॉशिंगटन सुंदर। वॉशिंगटन सुंदर ने काफ़ी अच्छी बॉल की, जल्दी से रोहित शर्मा को भी आउट किया। उसके बाद में सूर्य कुमार यादव को पहली बॉल पे इसुरु उदाने, इसुरु उदाना ने दो तीन बॉल में आउट कर दिया सूर्य कुमार को। डिकॉक खेल रहे थे लेकिन डिकॉक के भी इतने अच्छे रन नहीं बन रहे थे, तो डिकॉक भी जल्दी से जल्दी आउट हो गए युजवेंद्र चहल के बॉल पे। ईशान <clears throat> हार्दिक पांड्या भी सबको लग रहा था कि हार्दिक के कुछ रन आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हार्दिक पांड्या भी एडम जैम्पा के बॉल पे आउट हो गए। तो उसके बाद में आते हैं ईशान किशन, जो कि इस मैच का, इस आईपीएल का पहला मैच खेल रहे हैं और उन्होंने आउटस्टैंडिंग बैटिंग की। ईशान किशन ने 58 बॉल पे 99 रन बनाए और ऑलमोस्ट मुंबई को मैच जिता दिया था गाइस। तो well played Ishan Kishan, nice batting from this youngster. तो ईशान किशन ने दो चौके और नौ, नौ छक्के लगाए गाइस। तो उन्होंने 58 बॉल पे 99 रन बनाए और RCB से मैच को बहुत दूर ले गए, बिकॉज RCB ने जो स्टार्ट किया वो पावर प्ले में बहुत अच्छा बॉल डाला, रोहित को आउट किया, सब कुछ किया, लेकिन जो एक ही पार्टनरशिप लगी मुंबई की, ईशान किशन और पोलार्ड। तो गाइज हम पोलार्ड की बात करेंगे, पोलार्ड ने 24 बॉल पे 60 रन बनाए गाइज। 24 बॉल पे 60 रन बहुत बहुत ज़्यादा होते हैं, उसमें उन्होंने तीन चौके और पांच बड़े बड़े छक्के लगाए। तो ईशान किशन और जो <clears throat> कैरन पोलार्ड है, इन्होंने बहुत ही अच्छी पार्टनरशिप की और एक समय जो मुंबई को 30 बॉल पे 90 रन चाहिए था तभी भी उम्मीद नहीं हारी और बहुत दूर तक ले गए और मैच को Super Over में ले गए। लास्ट बॉल में जो ईशान किशन 99 पे शॉट मार के आउट हो गए, उसके बाद में लास्ट बॉल पे चाहिए थे पाँच रन, तो उसमें इसुरु उदाना को चौका गिर गया और मैच हो गया Super Over. तो RCB की तरफ से अगर हम बॉलिंग की बात करें Super Over होने के पहले, तो मैं अगर बात करूँ तो नाइनटीन्थवा ओवर जो है वो सैनी ने बहुत अच्छा डाला, सिर्फ एक ही सिक्स पड़ा उस ओवर में। तो वहीं पे थोड़ी बहुत RCB ने कमबैक किया और अच्छी तरह से अपने बॉलर्स को रोटेट किया विराट कोहली ने। तो विराट कोहली ने सबको अच्छी तरह से रोटेट किया। वॉशिंगटन सुंदर ने चार ओवर में मात्र बारह या तेरह रन दिए और एक बड़ा विकेट लिया। इसुरु उदाना ने भी अच्छा बॉल डाला। जो मैच टर्न हुआ वो एडम जैम्पा के एक ओवर में पोलार्ड ने बहुत ज़्यादा रन मारे, उसके बाद में चहल को भी रन गए। लेकिन जो नाइनटीन ओवर जो नवदीप सैनी ने बहुत अच्छा डाला वही मैच का क्रिटिकल पॉइंट था और नवदीप ने रन नहीं दिए, बस एक सिक्स लगा। उसके बाद में इसुरु उदाना ने लिया। लेकिन hats off to Mumbai also, Mumbai ने भी बहुत अच्छी फाइट दी बिकॉज दो सौ रन ऑन चेसिंग बहुत अच्छी बात थी। तो बहुत ही अच्छे मैच जो है हमें एक देखने को मिला। तो फिर आती है Super Over की बारी। तो गाइज इस मैच में जो Super Over आया तो Super Over में सबसे तरह पहले जो मैं तारीफ करना चाहता हूँ नवदीप सैनी, क्योंकि हम सबको पता है बुमराह के पास वो एबिलिटी है, उन्होंने बॉल डाला है Super Over में, लेकिन जो नवदीप सैनी ने बॉल डाला वो आउटस्टैंडिंग था। बुमराह और पोलार्ड आए उधर से, लेकिन उन दोनों को रन ही नहीं जाने दिए, एक ही मिसफील्ड हुई उस पर चौका गया, नहीं तो चार या पाँच ही रन बनते थे मुंबई की तरफ से। लेकिन मुंबई ने जो छः बॉल खेले उसमें उन्होंने बनाए सात आठ रन बनाए सिर्फ। तो RCB की तरफ तो मैच झुक गया गाइज। तो RCB की तरफ से एक बड़ा सवाल था क्योंकि विराट कोहली आउट ऑफ फॉर्म थे, तो कौन आएगा ओपनिंग करने के लिए। लेकिन जो इन्होंने अच्छी स्ट्रेटेजी की, विराट कोहली ने लीड फ्रॉम द फ्रंट किया और एबी के साथ आ गए विराट कोहली। तो दोनों ही एक शातिर प्लेयर है, उनका अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छा है एक दूसरे के खिलाफ। तो उन दोनों ने पहले बॉल पे अच्छा, लेकिन बुमराह ने भी अच्छा बॉल डाला। पहला बॉल डॉट की, पहला बॉल पे सिंगल, उसके बाद में दूसरा बॉल विराट कोहली ने फ्लिक मारा, ऐसा लगा चार जाएंगे, लेकिन जो ट्रेंट बोल्ट है उन्होंने बॉल को रोक दिया और वहीं पे भी मैच दो बॉल पे दो रन हो गए। थर्ड बॉल एक बुमराह एबी डिविलियर्स के यहाँ से जाता है, हेलमेट के लगते हैं, आउट अंपायर अपील करते हैं, यानी कि प्लेयर अपील्स करते हैं और अंपायर आउट दे देते हैं गाइस। तो एबी डिविलियर्स रिव्यू देते हैं और रिव्यू में साफ पता चलता है कि इस बार वो आउट नहीं थे, इस बार वो गलती नहीं हो सकती जो पिछले बार मुंबई इंडियंस ने जो लास्ट बॉल में नो बॉल था अंपायर ने देखा नहीं था। इस बार रिव्यू ने बचा लिया एबी को और जो चौथे बॉल पे एबी डिविलियर्स ने पुल किया, इतना अच्छा शॉट नहीं था, लेकिन जो वैल्यू चाहिए थे वो रन चाहिए थे, वो रन RCB को मिल गए, चार रन। और लास्ट पांचवें बॉल पे जो है सिंगल दे देते और एक बॉल पे एक रन चाहिए था और किंग कोहली ने अपनी ग्रैंड स्टाइल में फिनिश किया मैच को। बुमराह के लास्ट बॉल पे चौका मार के RCB ने एक बेहद ही करीबी मैच जीत लिया, जो मैच पहले RCB के हाथ में था। इस मैच में हमको बहुत ज़्यादा टर्न देखने को मिले, चौदह ओवर तक मैच RCB ने बनाए रखा। उसके बाद में ईशान और पोलार्ड की हिटिंग ने मैच वापस मुंबई की तरफ खींच दिया। एक और एक समय लग रहा था लास्ट में ईशान किशन आसानी से मैच जीता जाए। ईशान किशन आउट होने के बाद एक और ट्विस्ट आया, नवदीप सैनी ने काफ़ी अच्छी बॉलिंग की और लास्ट में एबी डिविलियर्स और विराट कोहली ने मैच को जीता के RCB को तीन में से दो विक्ट्री मिल चुकी है गाइस। दोनों क्लोज मैच जीत चुके हैं RCB और मुंबई इंडियंस तीन में से सिर्फ एक ही मैच जीती है। तो बहुत ही अच्छी ये IPL शुरू हो गई है, हमें को अच्छे अच्छे मैचेस देखने को मिल रहे हैं। तो आई होप यू गाइज ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना, ताकि आपको ऐसी अच्छे अच्छे वीडियोस जो है वो आपको रोज़ के रोज़ देखने को मिल सके गाइज। मैं हर एक मैच के बाद एनालिसिस करता हूँ कि मैच में क्या होने वाला था और क्या हो सकता था बेटर। तो गाइज प्लीज़ मेरे एफर्ट्स को थोड़ा आपका सपोर्ट चाहिए, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए MI के फैंस के साथ या फिर RCB के फैंस के साथ। और काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस आने वाले हैं गाइज, तो प्लीज़ अभी हमारे चैनल के साथ बने रहिए, प्लीज़ सपोर्ट। तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर देना चैनल को, ताकि आपको अच्छे अच्छे वीडियोस देखने को मिले। Thank you so much for watching this video. I hope you guys enjoyed this video.